मैं बहुत खुश हूँ कि आपको ये वीडियो मिल गया है, सच में, because ये कोई coincidence नहीं है, इस प्यारी दुनिया में आपके ही सामने ये वीडियो कैसे आया, इसका कोई reason तो होगा न, क्योंकि ये वीडियो आप ही के लिए बना है, और इसलिए ये आपके सामने आया है, अभी अगर आप logical brain से सोच रहे होगे, तो आपके मन में बात आयेगी, अच्छा ठीक है, ये YouTube का algorithm होगा, जो मेरे सामने ये वीडियो लेके आया है, या फिर मैंने इस चैनल को subscribe किया है, इस वजह से ये वीडियो मेरे सामने आया है, पर ऐसा नहीं है, हम actively हमारी reality को बनाते रहते ह हम जो सोचते हैं, वही इस universe में expand होता है, हम जो बात करते हैं, हमारी बातों की frequency से हम हमारे जीवन में हमारे लिए चीजे attract करते रहते हैं, हम जो चीजों से घबराते हैं, उन्हें भी सोचते हैं, और उन्हें भी हमारे जीवन में attract करते रहते हैं, तो मुझे बस आपको यह ही महसेज देना है कि हम हमारी बस इच्छाओं को ही मानिफिस्ट नहीं करते हम हमारे डर को भी मानिफिस्ट करते हैं कितनी बार ऐसे होता है हम हमारी इच्छाओं को मानिफिस्ट करते हैं उस समय हम गरती से कुछ ऐसा बोल देते हैं कि जो हमारे इच्छा के विपरित होता है और फिर वही चीज हो जाती है, हमारी इच्छा पूरी होते होते end में ही आके उसका फल हमें मिलता नहीं, ये हमारा डर ही है जो manifest हो रहा है, जो हमारी इच्छा के उपर हावी हो रहा है, हमारा डर, हमारा फियर, हमारी इच्छा पूर्ती की शक्ति को कंट्रोल कर रहा है और उसी वजह से हमारी इच्छा नहीं तो हमारा डर मानिपिस्ट हो रहा है हमें इस छोटी सी थिन लाइन को समझने के आवशकता है कि हमारे विचार शक्तिशाली है तो हमारी इच्छा और डिजायर ये भी विचारों से मतलब थौट से बनी है और हमारा फियर और हमारा डर भी विचारों से बना है तो हमें बस हमारे विचारों में बालंस बनाये रखना है हम इंसान हैं डर तो लगेगा बद उस डर की मातरा उन डर के विचारों की फ्रिक्वंसी को हमें कंट्रोल करना है ताकि हमारी इच्छा, ड्रीम्स और डिजायर्स की जो थौट्स है इच्छा शक्ती है उन्हें हम बढ़ावा दे सके उन्हें हम ज्यादा से ज्यादा प्रज्वलित कर सके जागृत कर सके कि वो हमारे डर पे हावी हो जाए हमारी इच्छा पूर्ती की शक्ती जब हमारे डर क के उपर हावी होगी, मतलब डर की एनरजी कम और इच्छा शक्ति की एनरजी ज्यादा होगी, तब हमारे जीवन में हम जो चाहिए उसे मैनिफिस्ट कर सकते हैं. झाल झाल झाल